दोस्तों स्वागत है आपका DriveSpark में। मैं हूं प्रमीत और आज हम यहां पे आए हैं जैगुआर लैंड रोवर के शोरूम में, जहां पे हम चेकआउट करेंगे the all new Land Rover Defender. चलिए आपको गाड़ी का क्विक वॉक अराउंड देता हूं ताकि आप देख सके गाड़ी को हर एक एंगल से कि गाड़ी कैसी दिखती है। बहुत सारे पूरी गाड़ी फीचर लोडेड है, आपको बस इस गाड़ी को लेके एक प्रॉपर से सफारी में आपको बस जाना है। आप देख सकते हैं कि दो कलर अभी यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो आइए चलिए बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट एंड के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको मिलता है ये ऑल LED headlight unit. अब जो टॉप वेरिएंट है उसमें आपको मैट्रिक्स LED मिलेगा, इसमें जो है आपको DRL मिलते हैं, यहाँ पे चारों तरफ इंडिकेटर्स है और एक जो है आपके पास है प्रोजेक्टर जिसमें हाई और लो बीम है। नीचे की तरफ आपको यहाँ पे मिलेगा ये फॉग लाइट और आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे वेंट्स मौजूद है गाड़ी में कि एयर और पानी दोनों को चैनल करते हैं बाहर। और आप ये देख सकते हैं यहाँ पे ये कैमरा जो है, कैमरे से पहले आप ये गाड़ी का जो है एक बार फ्रंट एंड देखिए, जो बम्पर है वो काफ़ी अच्छा है, गाड़ी पे कहीं भी क्रोम मौजूद नहीं है। और मैं बता रहा था ये जो कैमरा है इसमें ऑब्वियसली 360 डिग्री कैमरा का पार्किंग का ऑप्शन है, जहाँ पे आपको 6 कैमरा मिलेंगे बाहर। हाँ जी 6, एक यहाँ पे, एक वो ग्लास पे आप जो देख सकते हो वो बेसिकली आपका लेन असिस्ट और अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल के लिए है। दो ORVM पे और एक पीछे और एक आपका शार्क फिन एंटेना में। वो मैं आपको अंदर बताऊंगा कि शार्क फिन एंटेना वाला क्या करता है। तब तक आप देखिए यहाँ पे इसको मिलता है लैंड रोवर की बैजिंग, यहाँ पे डिफेंडर लिखा हुआ मिलता है ब्लैक में। अगेन मैं बोल रहा हूँ गाड़ी में कोई भी क्रोम मौजूद नहीं है। तो ये चलते हैं अब गाड़ी के साइड की तरफ और यहाँ पे आप सबसे पहले चीज़ नोटिस करोगे ये 20 इंच के अलॉय व्हील्स 5 स्पोक, इस पर एक अलग टाइप का अलॉय है और इस पर एक अलग टाइप का अलॉय है। यहाँ पे आपको एक डिफेंडर का बैज मिलेगा और एक एयर डक्ट जो कि एयर को चैनल करता है बाहर की तरफ है। एयर सस्पेंशन है, तो अगर आपको गाड़ी की हाइट बढ़ानी है तो यहाँ पे देख सकते हैं इस गाड़ी की हाइट बढ़ी हुई है और ये है 291, ऑलमोस्ट 290 mm का ग्राउंड क्लियरेंस, जिसमें ये गाड़ी मतलब कहीं भी जा सकती है, कहीं नहीं फंसेगी। यहाँ पे आपको एक बड़ा सा आउटसाइड मिरर मिलेगा, यहाँ पे सेंसर्स हैं और इंडिकेटर है, यहाँ पे इसका कैमरा है और यहाँ पे पडल लाइट आप देख सकते हैं नीचे की तरफ। यहाँ पे एक आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सेंसर है, तो ये बेसिकली बताता है अगर साइड से कोई ट्रैफिक में आपका कोई अप्रोच कर रहा है गाड़ी में बहुत मतलब तेज़ी से और आपने नोटिस नहीं किया तो ये जो है लाइट ब्लिंक करेगी, तो आपका वो अटेंशन जो है अट्रैक्ट कर लेगी और आपको बताएगी कि कोई साइड में है, थोड़ा संभल के चलाइए। अगेन आपको यहाँ पे एक बैजिंग ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं शार्क फिन, उसमें एक कैमरा है, वो मैं बताऊंगा आपको क्या करता है। रूफ रेल्स हैं अवेलेबल यहाँ पे, और ये रूफ रेल्स काफ़ी ज़्यादा मजबूत है। तो इसमें आप जो है आप ऑब्वियसली ये गाड़ी खरीदेंगे तो वो काफ़ी अच्छी लगती है, जब उसके ऊपर एक लगेज लग जाता है, मतलब कैरियर लग जाता है, जिसमें आप काफ़ी सारा लगेज भी डाल के लेके जा सकते हैं। और यहाँ पे आपको एक पैनोरामिक सनरूफ मिलेगा, आप देख सकते हैं। पीछे की तरफ आते हैं तो पीछे की तरफ आपको मिलता है ये टेल लाइट यूनिट, जो कि काफ़ी यूनिक है। डिफेंडर की बैजिंग फर्स्ट एडिशन, अगेन ये क्रोम फिनिश नहीं है, ये ब्रश्ड एल्यूमिनियम का फिनिश है। गाड़ी में मेरे ख्याल से कहीं भी क्रोम नहीं है। और वाइपर मिलेगा वॉशर के साथ, जो काफ़ी नीटली इस टायर के पीछे जो है। ये है इसका बूट, ये इन्होंने बांध के रखा है, I guess ये हुक्ड अप है, तो ये आपको अगर नहीं चाहिए तो आप हटा भी सकते हो। उसके अलावा आप देख सकते हो कि इसमें इसको काफ़ी अच्छा बूट मिलता है। अब बूट बेसिकली ये सीट्स ही हैं, अगर आप 7 लोग जा रहे भी तो ये 5 सीट के हिसाब से है, तो आप यहाँ से ये सीट उठा सकते हैं, या फिर अगर आपको नहीं चाहिए तो आप गिरा सकते हैं। यहाँ पे इसको मिलता है एक पावर सॉकेट जो कि 230 वोल्ट का है, जिसमें आपका घर का अप्लायंस जैसे कि चार्जर या फिर कोई स्पीकर हो गया, आप बाहर हैं कुछ चार्ज करना है तो उससे कर सकते हैं। एसी वेंट्स मौजूद है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें साइड में यहाँ पे ग्लास दिया गया है, तो बेसिकली आप जब सफारी पे जा रहे हैं वहाँ पे भी है, तो मतलब चारों तरफ से आपको एक बहुत अच्छा व्यू आएगा। आप कुछ भी देखना चाहते हैं, आपको मतलब व्यू ना मिस होने दें, इसीलिए आपको ये ग्लास दिए गए हैं। यहाँ से आप व्हीकल की हाइट ऊपर नीचे कर सकते हैं। पीछे की तरफ अगर आप बैठना चाहेंगे या कुछ करना चाहेंगे, कुछ भी रखना है, तो आप यहाँ से व्हीकल की हाइट ऊपर नीचे कर सकते हैं, जो कि सिर्फ पीछे वाला सस्पेंशन होगा। स्पेयर टायर मौजूद है यहाँ पे, गुडियर रैंगलर के टायर्स हैं, काफ़ी अच्छे डुअल मतलब off roading basically dual purpose tyres हैं। आइए चलते हैं गाड़ी के अंदर। एक और चीज़, गाड़ी में डोर हैंडल भी बॉडी कलर का ही है, इसमें कोई क्रोम या ब्लैक आउट फिनिश नहीं। और जैसे ही मैं दरवाज़ा खोलूँगा यहाँ देखेंगे, बंद करता हूँ, जैसे ही खोलता हूँ ये भी brushed aluminium, Meridian sound system, lock unlock करने का। एक्चुअली ये थोड़ा सा नीचे की तरफ से चल रहा है गाड़ी में, जब आप बैठते हो तो काफ़ी ऊपर की तरफ बैठते हो। अब हम आ गए गाड़ी के अंदर और चलिए गाड़ी स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते ही सबसे पहले आप नोटिस करोगे इसका जो ये 12 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, फुल्ली डिजिटल है। और यहाँ पे इसको एक 10.5 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, जिसमें ये काफ़ी रिस्पॉन्सिव है और बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, Apple CarPlay, Android Auto and मतलब बहुत कुछ अवेलेबल है। अब जो मैं कैमरा की बात कर रहा था पीछे, वो यहाँ से आप देख सकते हो कि अभी आपको ये नॉर्मल दिख रहा है यहाँ से, मतलब आप जैसे पीछे देखते हो कि ये रेगुलर मिरर की तरह काम कर रहा है। लेकिन अगर आपने पीछे बूट में काफ़ी लगेज रखा है और वहाँ से अगर आपको यहाँ से नहीं दिख पा रहा है पीछे, तो आप सिंपली ये जो यहाँ पे स्विच है इसको आगे करोगे तो वो कैमरा ऑन हो जाएगा। आप देख सकते हो पीछे वो बोर्ड पे, अगर आप यहाँ से देख पा रहे हैं तो वो पीछे बोर्ड पे लैंड रोवर जो लिखा हुआ है वो पूरा साफ साफ दिख रहा है और काफ़ी क्लियर व्यू है एंड काफ़ी फास्ट स्विच हो जाता है, कोई भी लैग नहीं है। यहाँ से आपके सनरूफ का पूरा कंट्रोल है, यहाँ से पैनोरामिक सनरूफ है, ये ग्लास खुल जाएगी। एंड डिफेंडर की बैजिंग पकड़ने के लिए आपको <laughs> बहुत सारे ऑप्शन दिए गए क्योंकि ऑफ रोडर है तो आपको काफ़ी सारे, मेरे ख्याल से वहाँ पे एक हैंडल वो मिस कर रहा है, बट यहाँ पे है ये हैंडल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड काफ़ी सिंपल सा लेआउट है, लेकिन काफ़ी जगह है। अब ये जो चार्जिंग सॉकेट है ये काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल है गाड़ी में। इनफैक्ट हम लोग ने जब गिने थे इन्होंने बताया कि ओवरऑल टोटल 14 चार्जिंग सॉकेट्स है, जिसमें USB और चार्जिंग सॉकेट और जो 230 का जो पावर सॉकेट है वो सब कुछ इंक्लूडेड है। अब आप हेडलाइट देख सकते हैं, यहाँ पे हेडलाइट काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। एनीवे, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स जो कि इस इंफोटेनमेंट सिस्टम और इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को दोनों को कंट्रोल करता है, और क्रूज कंट्रोल वगैरह है। और इसमें जो है आपको स्टीयरिंग भी ये मिलेगा, इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग, जिसमें आप कॉलम को ऑटो एडजस्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली ऑटो एडजस्ट का मतलब आप अगर बहुत ज़्यादा आपने ऊपर की तरफ सेट किया हुआ है ऐसे, तो वो अपने आप नोटिस करेगा कि आप टायर्ड आउट हो जा रहे हो या थोड़ा मतलब आप रिलैक्स करना चाहते हो, तो कॉलम अपने आप धीरे धीरे नीचे आ जाएगी, लेकिन आपको पता नहीं चल पाएगा कि वो अपने से धीरे धीरे एडजस्ट करता रहेगा। वो देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी स्पेस है। अगर आप ऑप्ट करना चाहें तो यहाँ पे एक वायरलेस चार्जर लगता है और इसके नीचे आपको ये कप होल्डर्स मिलेंगे। ये इसका क्लाइमेट कंट्रोल है, इसमें 4 जोन क्लाइमेट कंट्रोल है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें 8 ड्राइविंग मोड दिए गए हैं, जिसमें आपको snow, normal, rock, sand, mud, basically आप कहीं भी जाना चाहें दुनिया में वो ये गाड़ी आपको ये सब सिलेक्ट कर लीजिए। और एक अलग से एक और बटन है यहाँ पे जिसमें कस्टमाइज़ है, तो आप अपने हिसाब से गाड़ी को कस्टमाइज़ कर सकते हैं उसकी सेटिंग को। एंड ये आपका डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल आगे है और डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल पीछे की तरफ। यहाँ से आप गाड़ी की हाइट बढ़ा सकते हो। तो एक बार मैं ये बटन दबाऊंगा, अब ऊपर जा रही है। अब आप देख सकते हैं कि लाइट ऊपर जा रही है। पीछे की तरफ भी काफ़ी जगह है, एक बेड है यहाँ पे जो फ्लैट बेड है, यहाँ पे कोई टनल नहीं है ताकि 3 लोग आराम से बैठ सकते हैं। और जो 4 जोन क्लाइमेट कंट्रोल है बाकी के 2 यहाँ पे हैं। और नीचे आप देख सकते हैं ये सब कुछ जो है चार्जिंग सॉकेट है और USB ports हैं। फिर यहाँ पे भी लगा हुआ है एक चार्जिंग सॉकेट, पता नहीं इतना इतना डिवाइस कौन लेके जाता है। सेंटर आर्मरेस्ट नहीं चाहिए तो इसको ऊपर कर दीजिए, लेकिन काफ़ी नीटली इंटीग्रेटेड है। आप देख सकते हो कि मेरे को पहली बार तो मेरे को लगा ही नहीं था कि सेंटर आर्मरेस्ट है भी इसमें कप होल्डर्स के साथ। और यहाँ से आप देखिए कि कितना अच्छा व्यू आएगा आपको, पैनोरामिक सनरूफ प्लस इस साइड में जो ग्लासेस हैं। ओवरऑल गाड़ी में काफ़ी जगह है बाहर देखने की अगर आप एक सफारी के लिए जा रहे हैं तो। चलिए अब गाड़ी का हुड खोलते हैं और यहाँ पे भी देख सकते हैं आप लैंड रोवर की बैजिंग और ये इंजीनियम इंजन है। तो बेसिकली ये एक 2 लीटर पेट्रोल इंजन है जो कि टर्बो चार्ज है और जो पंप आउट करता है 300 bhp power और 400 Nm of torque. Mated है एक 8 speed gear box के साथ। 110 में 5 डोर है, 90 में आपका 3 डोर है, तो बेसिकली 1, 2 और पीछे एक होगा। और बुकिंग्स ऑलरेडी अवेलेबल है दोनों की। जो डिफेंडर 90 है वो थोड़े टाइम बाद आएगी और इसमें अभी एक ही पेट्रोल इंजन का ऑप्शन है, लेकिन we are hoping that company आगे भी जाके डीजल का ऑप्शन निकालेगी। तो दोस्तों ये थी the all new Land Rover Defender.